नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नए साल में Bihar के इस विभाग में होगी पंद्रह हजार पदों पर बहाली। Bihar में अब डेढ़ crore के Neera उत्पादन की तैयारी। Bihar के छात्रों को अब mobile पर मिलेगी किताबें। कोडरमा घाटी में शहीद हुए Bihar के Lal. सूर्य कुमार यादव के प्रदर्शन को लेकर पूर्व भारतीय बल्लेबाज ने कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सरकारी स्कूलों में अब Guruji सिखाएंगे शतरंज। अब Bihar के सरकारी स्कूलों के बच्चों को शतरंज की भी ट्रेनिंग दी जाएगी। बता दें कि Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की तरफ से जो जानकारी दी गई है उसके अनुसार वैसे बच्चे जो प्रारंभिक कक्षाओं में पढ़ते हैं उन्हें अब पढ़ाई के साथ शतरंज की ट्रेनिंग भी दी जाएगी। हालांकि बच्चों को ट्रेनिंग देने से पहले शिक्षकों को ट्रेनिंग दिया जाएगा ताकि वो निर्धारित तिथि को बच्चों को शतरंज से जुड़ी सभी बातों को बता सके। फिलहाल इसके लिए पहले चरण में राज्य के पंद्रह जिलों का चयन किया गया है जहां शतरंज की ट्रेनिंग बच्चों को दी जाएगी, जिनमें मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, दरभंगा, रोहतास, लखीसराय, आरा, गया, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार, बक्सर, सारण और सिवान जिला शामिल है। इसके लिए टीचर्स को एक दिन के लिए तीन हजार रुपए का मानदेय दिया जाएगा। Bihar में अब डेढ़ crore के Neera उत्पादन की तैयारी। Bihar सरकार के द्वारा अब यहां के गरीब परिवारों को भी जीविकोपार्जन योजना से जोड़ने के लिए एक लाख प्रति परिवार अनुदान के रूप में दिया जाएगा। इसी को लेकर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और ग्रामीण विकास विभाग के सचिव बाला मुरुगन डी ने बीते दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को आयोजित कर यह जानकारी दी है कि Bihar सरकार का लक्ष्य है कि 2024 तक एक crore पचास लाख लीटर Neera का उत्पादन किया जाए। उन्होंने बताया कि अभी फिलहाल 80 लाख लीटर Neera का उत्पादन किया जा रहा है, जिससे अब तक 70 crore रुपए की कमाई की गई है। बताते चले कि सरकार के द्वारा चलाई जा रही इस योजना का बजट 850 crore का है। नए साल में Bihar के इस विभाग में होगी 15,000 पदों पर बहाली। Bihar के लोगों को नए साल पर खुशखबरी मिलने वाली है। दरअसल कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य में नए साल पर कृषि विभाग के 15,000 रिक्त पदों पर बहाली की जाएगी। इसकी जानकारी बीपीएससी और एसएससी को दे दी गई है। बताते चले कि इन रिक्त पदों के लिए जो एग्जाम लिया जाएगा वे जनवरी से फरवरी तक में ले लिए जाएंगे। कृषि मंत्री के अनुसार राज्य सरकार नौकरी के साथ साथ लोगों को रोजगार देने की तैयारी भी कर रही है। वहीं वैसी जमीनें जो कृषि विभाग के अंदर आती है और बेकार पड़ी हुई है उन्हें लीज पर प्राइवेट एजेंसियों को भी देने की तैयारी की जा रही है। तीन साल बाद दो दिसंबर से लगेगा पुस्तक मेला। सेंटर फॉर लीडरशिप डेवलपमेंट के द्वारा एक बार फिर तीन सालों के बाद पटना के गांधी मैदान में पुस्तक मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 2 दिसंबर दोपहर तीन बजे से हो रही है, जो कि 13 दिसंबर तक चलेगी। जानकारी के लिए बता दें कि इस बार पुस्तक मेला का थीम mobile छोड़िए किताब पढ़िए पढ़े। पुस्तक मेले के संयोजक अमित झा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस पुस्तक मेले में देश के प्रतिष्ठित साहित्यकार, लेखक, कवि और पत्रकार आ रहे हैं। वहीं इस बार मेला परिसर में तीन ब्लॉक होंगे, जिनके नाम Sitamarhi block, Madhubani block, Bhagalpur block रखे गए हैं। इसके अलावा इस बार मुख्य प्रवेश द्वार जहां से लोगों की एंट्री होगी उसका नाम पाटलिपुत्र द्वार रखा गया है। मुख्य मंच बोधगया मंच, प्रशासनिक भवन का नाम राजगृह प्रशासनिक भवन, सेमिनार हॉल का नाम नालंदा रखा गया है। कोडरमा घाटी में शहीद हुए Bihar के लाल। Bihar के मोतिहारी जिला के रामगढ़वा थाना क्षेत्र स्थित सिंहासनी गांव के रहने वाले और सीआरपीएफ के कोबरा बटालियन के सदस्य विवेक कुमार सिंह झारखंड के कोडरमा घाटी में ड्यूटी के दौरान शहीद हो गए। बता दें कि नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन के दौरान हुई मुठभेड़ में Bihar के इस लाल की जान चली गई, जिसके बाद पूरे मधुबनी जिले में शोक की लहर दौड़ गई है। जानकारी के लिए बता दें कि यह कोबरा बटालियन में रेडियो ऑपरेटर के पद पर पदस्थापित थे। इस घटना को लेकर विवेक कुमार सिंह के पिता अरुण कुमार सिंह का कहना है कि हमें इस बात की जानकारी मंगलवार की रात्रि में दी गई थी, लेकिन घटना से जुड़ी सारी जानकारी अभी तक नहीं मिल पाई है। हमारे परिवार पर बड़ी विपत्ति आई है, लेकिन इस बात पर गर्व है कि बेटा देश की रक्षा के लिए शहीद हुआ है। Patna Sahib में 27 दिसंबर से आयोजित होगा Prakash Prav. Bihar की राजधानी पटना के Patna Sahib में 27 दिसंबर से Prakash Prav का आयोजन होने वाला है, जो कि 29 दिसंबर तक चलेगा। बता दें कि इस पर्व में होने वाली तैयारियों को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar बीते दिन जायजा लेने पहुंचे। इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने मालसलामी में नवनिर्मित छह तल्ला ओपी शाह सामुदायिक भवन समेत गुरु के बाग में स्थित प्रकाश पुंज का भी निरीक्षण लिया। उन्होंने सभी चीजों का जायजा लेते हुए अधिकारियों को निर्देश दिया है कि यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं पर ध्यान दिया जाए। इसके साथ ही वे श्रद्धालु जो बाहर से आते हैं उन्हें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसी क्रम में लौटने के दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने बांस घाट और जेपी गंगा पथ के बीच वाले हिस्से का भी जायजा लिया। थाना प्रभारी को SP ने किया सस्पेंड। Bihar में वैसे लोगों पर सख्त कार्रवाई की जा रही है जो रिश्वत मांगते पकड़े जाते हैं। इसी कड़ी में अब एक और नाम जुड़ गया है। बता दें कि ताजा मामला Bihar के गोपालगंज जिले का है, जहां माधोपुर थाना प्रभारी को जमीनी मामले में खर्च पानी मांगना भारी पड़ गया। बता दें कि बरौली के माधोपुर की रहने वाली एक महिला ने जमीनी विवाद को लेकर माधोपुर ओपी प्रभारी कामेश्वर प्रसाद यादव से मदद की गुहार लगाई थी। इसी गुहार के बाद ओपी प्रभारी ने रिश्वत मांगना शुरू कर दिया था, जिसके बाद महिला को घूस देने पड़े थे। जिसके बाद घूस लेते हुए यह वीडियो डीआईजी को भेजा गया। इस वीडियो के सामने आते ही डीआईजी के आदेश पर SP आनंद कुमार ने ओपी प्रभारी को सस्पेंड कर दिया। फिलहाल अब इस मामले की कार्रवाई की जा रही है। अधिकारियों और राजस्व कर्मियों के खिलाफ शिकायत पर नीतीश सरकार सख्त। राज्य सरकार अब अधिकारियों और राजस्व कर्मियों के खिलाफ काफी सख्त हो गई है, जिनके खिलाफ काम में लापरवाही बरतने की शिकायतें आती है। इसी लापरवाही को लेकर राज्य सरकार के द्वारा नौ अंचल अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है, तो वहीं दस अधिकारी ऐसे हैं जिनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री आलोक कुमार मेहता के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार वैसे अधिकारी जिनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है उन्हें जल्द से जल्द पूरा कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन मामलों को लेकर नौ सीईओ को निलंबित किया गया है उनमें अवैध जमाबंदी कायम करना, अतिक्रमण हटाने में लापरवाही करना जैसे मामले शामिल हैं।
चार micro flight विमानों का दल देगा राष्ट्रभक्ति का संदेश। Bihar के गया स्थित ऑफिसर ट्रेनिंग अकादमी से आजादी का अमृत महोत्सव और ग्यारहवें ए एस सी रीयूनियन के उपलक्ष्य में देशभक्ति का संदेश फैलाने के लिए भारतीय सेना का micro flight अभियान दल रवाना हो गया है। बता दें कि यह दल सत्रह दिनों तक गया से बेंगलुरु की लगभग 5000 किलोमीटर की दूरी तय कर लोगों को देशभक्ति का संदेश फैलाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि कर्नल लक्ष्मीकांत यादव की टीम कर्नल राहुल मनकोटिया के साथ बी एच यू वाराणसी के बाद रीवा और फिर देश के अन्य हिस्सों में जाएगी। यह टीम एक दिसंबर यानी कि आज colonel Rahul Mankotia, colonel PP Singh, Chaitanya Nayak Pradeep Singh, Nayak Rahul Kumar, Nayak Yadav Vijay Kumar और नायक विपिन शर्मा के साथ जबलपुर के लिए रवाना होंगे। Bihar के छात्रों को अब mobile पर मिलेगी किताबें। Bihar के छात्रों के लिए सरकार के द्वारा ई लॉट्स ऐप की शुरुआत की गई है ताकि अब छात्र अपनी परीक्षा की तैयारी बेहतर तरीके से कर सके। बता दें कि इस ऐप की मदद से बारहवीं तक के छात्रों को अपने सिलेबस से जुड़ी सभी किताबें mobile पर ही मिल जाएंगे। वहीं अब तक इस ऐप से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तैयारी करने वाले पंद्रह लाख छात्र जुड़ चुके हैं। इसके अलावा इस ऐप से पाँच सौ शिक्षकों को भी जोड़ा गया है ताकि विद्यार्थियों को अगर कोई परेशानी होती है तो वो शिक्षकों से पूछकर दूर कर सकते हैं। इस ऐप की सहायता से छात्र अपने सिलेबस से जुड़े ऑडियो और वीडियो भी देख सुनकर समझ सकते हैं। कराटे चैंपियनशिप में पाकिस्तानी खिलाड़ी को धूल चटाकर Bihar के लाल ने जीता गोल्ड। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में Bihar के लाल ने कमाल कर दिया है। बता दें कि पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के छात्र कुमार आकाश ने श्रीलंका की राजधानी में संपन्न हुए साउथ एशियन कराटे चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान के खिलाफ मोहम्मद को हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है। जानकारी के लिए बता दें कि कुमार आकाश स्नातक फाइनल वर्ष के छात्र हैं, जिन्होंने इस मुकाबले में पचपन किलो वर्ग में एक तरफा जीत हासिल किया। जानकारी के लिए बता दें कि कुमार आकाश ने कासिफ मोहम्मद को आठ शून्य से हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है। इस मुकाबले का आयोजन साउथ एशियन कराटे फेडरेशन और श्रीलंका कराटे टू फेडरेशन की तरफ से सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को आयोजित किया गया था। Bihar Police में जल्द driver के पदों पर होगी बहाली। बीते दिनों गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें पुलिस मुख्यालय को यह निर्देश दिया गया है कि वे चालक, सिपाही, वायरलेस चालक और विधि विज्ञान प्रयोगशाला के चालक पदों की नियुक्ति को लेकर प्रस्ताव दे। इसके साथ ही सृजन और रोस्टर की कार्रवाई पूरी करने का भी निर्देश दिया गया है ताकि Bihar में जल्द से जल्द सभी श्रेणी के वाहन चालकों की भर्ती की जा सके। इसके अलावा गृह विभाग के द्वारा यह भी निर्देश दिया गया है कि महिला पुलिस कर्मियों के थाने में सैनिटरी नैपकिन की वेडिंग मशीन लगाई जाए। नगर निकाय चुनाव को लेकर BJP ने नीतीश सरकार पर बोला हमला। Bihar में होने वाले नगर निकाय चुनाव की नई तारीख की घोषणा कर दी गई है। इसे लेकर पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी के द्वारा नीतीश सरकार पर हमला किया गया है। उन्होंने सवाल उठाते हुए कहा कि राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट की अवमानना करके जबरदस्ती और जल्दबाजी में नगर निकाय चुनाव करवा रही है। अब तक Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अति पिछड़ा आयोग की रिपोर्ट भी सार्वजनिक तौर पर नहीं दिखाई गई है। उन्होंने कहा कि इस नगर निकाय चुनाव को कभी भी रोका जा सकता है। जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में नगर निकाय चुनाव की जो नई तारीख घोषित की गई है, उसके अनुसार नई तारीख 18 से 28 दिसंबर तक निर्धारित की गई है। यह चुनाव दो चरणों में किया जाएगा। सूर्य कुमार यादव के प्रदर्शन को लेकर पूर्व भारतीय बल्लेबाज ने कही ये बात। सूर्य कुमार यादव की गिनती टी ट्वेंटी के नंबर वन प्लेयर में की जाती है, लेकिन उनका यह जादू वनडे मैच में देखने को नहीं मिल पाया। बता दें कि वनडे के तीन मैचों में उनके नाम केवल चौवालीस रन ही हो पाए, जबकि चौंतीस रनों की पारी उन्होंने एक ही मैच में खेली थी। उनके इसी प्रदर्शन को लेकर पूर्व भारतीय बल्लेबाज वसीम अकरम ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि स्लिप में फील्डर होने की वजह से उन्हें रन बनाने में मुश्किल हो रही है। उन्होंने कहा कि वे दोनों वनडे मैचों में एक ही तरीके से स्लिप में कैच देकर आउट हुए हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में स्लिप में खिलाड़ी नहीं होता है और वे बच जाते हैं, लेकिन जब आप करियर में विस्तार की बात करते हैं तो लोग कह रहे हैं कि वे टेस्ट कैसे खेलेंगे, तब उन्हें अपने खेल में इंप्रूवमेंट लाने की जरूरत होगी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर में है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में तेल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां गुरुवार को एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए और डीजल की कीमत छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से बिक रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, भान प्रकाश मौर्य, मृत्युंजय कुमार, अनवर करीम खान, कुमार कौशल सिंह, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, रविशंकर, विनोद कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, रंजीत मिश्रा, सबाना कौशेर, के के सिन्हा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके इलाके में प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।